स्तोत्र तिरसठ, बासठ। ईश्वर के दर्शनों की अभिलाषा। एक स्तोत्र दाऊद का। यह उस समय का है जब वो यूदा के उजाड़ खंड में था। ईश्वर, तू ही मेरा ईश्वर है। मैं तुझे ढूंढता रहता हूँ। मेरी आत्मा तेरे लिए प्यासी है, जल के लिए सूखी संतप्त भूमि की तरह मैं तेरे दर्शनों के लिए तरसता हूँ। मैंने तेरे मंदिर में तेरे दर्शन किए। मैंने तेरा सामर्थ्य और तेरी महिमा देखी है। तेरी सत्य प्रतिज्ञता प्राणों से भी अधिक प्यारी है। मेरा कंठ तेरी स्तुति करता था। मैं जीवन भर तुझे धन्य कहूँगा और तुझसे करबद्ध प्रार्थना करता रहूँगा। मेरी आत्मा मानो उत्तम व्यंजनों से तृप्त होगी। मैं उल्लसित होकर तेरी स्तुति करूँगा। मैं अपनी शय्या पर भी तुझे याद करता हूँ। मैं रात भर तेरा मनन करता हूँ। तू सदा मेरा सहारा रहा है। मैं तेरे पंखों की छाया में सुखी हूँ। मेरी आत्मा तुझ में आसक्त रहती है। तेरा दाहिना हाथ मुझे संभालता रहता है। जो मेरे प्राणों के गाहक हैं, उनका विनाश हो। वे अधोलोक जाएँ, वे तलवार के घाट उतारे जाएँ। वे गीदड़ों का आहार बने। राजा प्रभु के कारण आनंदित होंगे। जो ईश्वर की शपथ खाता है, वो अपने को धन्य समझेगा, जबकि मिथ्यावादियों का मुख बंद रहेगा।